इस बार सावन का जो महिना है काफी सारे सिद्य योग अपने साथ लेकर आया है इसलिए इस महिने में जितने ज़्यादा उपाय किये जाएं जितने ज़्यादा प्रयोग किये जाएं और जितने ज़्यादा साधना करे जाएं उतना ही कम है क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि जितने भी उपाय होते हैं, प्रयोग होते हैं, साधनाय होते हैं, उनका फल अवश्र ही प्राप्त हो जाता है, कुछ ना कुछ कर्मों में अवश्र ही जुड़ जाता है, और जब भी फिर उस अच्छे कर्म की आपको सबसे ज़्यादा अवश्रक्ता होती है, तो वह आपक को समाप्त करने के लिए सोभागे की प्राप्ती करने है तू और इस बार सावन के महीने में काफी सारे सिध योग बनने वाले हैं बलकि जितने भी सोमवार आएंगे तो उन सोमवार पर आप खास प्रयोग उपाय अवश्य ही करें तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अपनी ही जर्मतिथी के अनुसार किस परकार चार अंकों का एक खास डिजट निकाला जाता है जो आपके लिए बिल्कुल सोभागे की तरीके से कारे करता है बलकि उस नंबर का इस्तेमाल करते हुए आप काफी सारे अपनी जीवन में बहुत सारी चीजों को पा सकते हैं औ और काफी सारा प्रयास करने के बावजूद भी उन समस्याओं से आप निकल नहीं पाते हैं तो इन खास नंबर्स का इस्तेमाल करके आप अपने जीवन में आर्थिक समस्याओं को दूर कर सकते हैं धन प्राप्ती कर सकते हैं करज की समस्याओं से चुटकारा पा सकते हैं य जल्दी से वीडियो को लाइक करके कमेंट बोक्स में ओम नमशिवाय हर हर महादेव अवश्य ही लिख दें जिससे भगवान शिव की किरपा पर हमेशा बनी रहे और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरन चैनल को सब्सक्राइब कर ल जो लोग इस बारे में नहीं जानते हैं कि हर एक चीज के पीछे कुछ ना कुछ गणित अवश्य ही मौजूद रहता है जब किसी व्यक्ति का जन्म होता है तो उसके पीछे भी उसका कुछ नंबर उपलब्द रहता है और मौजूद रहता ही है ठीक इसी प्रकार जब किसी कारे आपके ऐसे हैं जो बहुत ऐसे दिनों पर हुए हैं जो बिल्कुल भी होने वाले नहीं थे लेकिन फिर भी हो गए और कुछ खास नंबर की सहाथा से ही वह हुए हैं ठीक इसी प्रकार आपने ये भी महसूस किया होगा कि कुछ दिन आपके लिए भागेशाली होते हैं कुछ दिन बेकार होते हैं बलकि कुछ नंबर्स भी ऐसे होते हैं कि बहुत ही जादा आपके लिए लग्की होते हैं और कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं जो बिल्कुल आपको दुरुभाग्य देते हैं तो उन नंबर्स से कैसे बचना है और कैसे अपने लग्की नंबर को प्राप्त करना है और कैसे उसका इस्तेमाल फिर करना है और कौन-कौन से कारे में उनका इस्तेमाल किया जा सकता है इस संपूर्ण जानकारी को बिल्कुल ध्यान से आप सुनते जाएं सबसे पहले आपको ये बता दें कि इनके फायदे क्या क्या होते हैं तो अगर आपके जीवन में धन की बहुत ही ज़्यादा समस्यां चल रही है और लगातार ही धनहानी बहुत ही ज़्यादा होती रहती है तो अगर इन नंबर्स को आप अपने मन में लगातार सोचते चले जाते हैं सोचते ही रहते हैं तो इससे धन आकरशन बहु में धन हानी उसके जीवन में बहुत ज़ादा होती हो उसे नौकरी में सफलता प्राप्त ना हो पाती हो तो अगर वह व्यक्ति इन नंबर्स को मन में लगतार सोचता चला जाता है तो उसके सारे कारे निर्विघन बिल्कुल संपन होते हैं तो किस प्रकार इस्तिमाल करना है ये भी आपने जान लिया है और समय भी आप जान लें कि कौन सा सबसे अच्छा समय है इन नंबर्स को इस्तिमाल करने के लिए तो वो समय रात को जो आप सोते हैं सोने से पहले और बिल्कुल सुबह उठने के बाद ये जो समय है ये बहुत ज़्यादा महतपून, शक्तिश जाली और खास होता है तो इन समय में बहुत सारी और भी क्रियाएं करी जाती हैं जो आने वाले वीडियो में हम निश्ची थी आपको बताते रहेंगे जिससे आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करते ही चले जाएं और कोई भी आपको ना रोक पाए क्योंकि हमारे च परिशानी के बारे में ही अगर आप सोचते रहेंगे और अनुमान ही लगाते रहेंगे तो बस सोचते ही धह जाएंगे उन परिशानियों को कैसे मिटाना है ये जानना बेहुत आवश्यक है तो यह जितनी भी चीज़े हम आपको बताते हैं इन्हें बिल्कुल ध्यान से परियोग करें और इनका लाब उठाएं तो दोस्तों आपको बता दें कि रात को जब आप सो जाते हैं और सोते समय सोने से पहले उन नंबर्स को अगर मन में आप सोचेंगे जो हम बताएंगे कि कैसे निकालना है वो भी बताएंगे पहले इसकी प्रियोग विधी को समझ ल तो वो नंबर आपकी सारी परिशानी को सारे तनाव को ऐसे सोख लेगा और इस चीज़ को आप स्वयम आभास कर सकते हैं एक्सपिरियंस कर सकते हैं कि जैसे ही उस नंबर्स पर ध्यान लगाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि आपका सारा तनाव सारी परिशानी वो नंब भी उनको पतह है और क्या होने वाला है वो भी उनको पता हैakat ने वाला है वो भी उनकों पता है तो आपको अपनी कता है उस नमबर्स ये सब चीजे आपको नहीं बोली है, बस उन नमबर को मन ही मन सोचते जाना है, और फिर उन नमबर का परभाव आपके जीवन पर स्वयम ही पढ़ता जायेगा, तो ये प्रयोग विधी किस परकार करनी हैं, कुन से समय में करनी हैं, ये आपने जान लिए है, अब किस परकार नमबर निकालना है ये भी आप जान लें जैसे कि अगर आपका जरम 25 तारिक को हुआ है तो सबसे पहला नमबर आपका 25 है और अगर नवंबर में हुआ है तो दूसरा नमबर आपका 11 है और अगर साल 1985 में हुआ है तो आपका जो तीसरा नमबर है वे 85 है तो जो आपका मुख् वे इस प्रकार होगा 25, 11, 85 ये आपके लिए लखी होगा बस इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जिस भी एर में जिस भी साल में आपका जनम हुआ है जो सन है उसको बस हटा देना है जैसे 19 में हुआ है 1985, 1988, 1999 में इस प्रकार अगर हुआ है तो इस में से 19 को हटा देना है यानि कि पहले जो सन के अक्षर है उन्हें हटा देना है और अगर किसी विक्ति का जनम 2005 में हुआ है तो उसे 2000 को हटा लेना है और 05 का इस्तेमाल करना है यानि कि आपके जनम की जो तारीक है आपका जो महिना है और उसके साल का अंत के दो नमबर जो हैं उन सब को निकाल कर उसी नमबर का इस्तेमाल आपको करना है बस यही आपका लखी नमबर है और जब आपको ऐसा पता लग जाता है तो बस मन में उसे सोचना शुरू कर दें लगातार उस नमबर को देखना शुरू कर दें एक कागज ले लें कागज पर उस नंबर को लिख लें जहाँ पर आप सोते हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा समय बिताते हैं वहाँ पर बस उस नंबर को लिख कर रख लें और उस नंबर को लगातार देखते जाएं जब भी आपके जीवन में परिशानी हो उस नंबर को देखें या जब भी आपको जब आपको कोई भी प्रयास करने की अवश्यक्ता नहीं पड़ेगी तो बस उसी समय से आपके जीवन में धन आकर्शन दुगनी तेजी से हजार गुना होकर बढ़ता है तो जो लोग जिनका व्यापार नहीं चलता है तो अवश्य इस प्रयोग को करें खाली बैट कर चिंता करने से तो कुछ भी आपको मिलने वाला नहीं है वैसे तो जनम कुंडली के अनुसार और भी बहुत सारे प्रयोग निकाले जा सकते हैं बहुत सारे प्रयोग भी होते हैं लेकिन वीडियोज में एक आदमी के लिए खास प्रयोग नहीं बताया जा सकता है इसलिए सभी हो जो शक्तिशाली हो जो कमजोर हो उन्हें कैसे माइनस करना है और जो शक्तिशाली हो उन्हें कैसे प्लस करना है वो भी हम आने वाले वीडियो में निश्चिति आपको बताएंगे क्योंकि कुंडली का उसके ग्रहों का काफी ज़्यादा परभाव इंसान के जीवन में निश्चिती पड़ता है अब इंसान इसे माने या ना माने उसके ना मानने से कोई भी फरक नहीं पड़ता है लेकिन अगर किसी व्यक्ति पर शनी की साड़े साती हो तो आप इस चीज़ को खोदी जान सकते हैं और उसके अनुसार किस परकार नंबर निकाले जाते हैं या आने वाले वीडियो में निश्चिती हम आपको बताएंगे क्योंकि इसी वीडियो में अगर बताएंगे तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा कई घंटे का हो जाएगा तो ये जितनी जानकरी हमने आपको बताई है इसका अभी से इस्तिमाल करना शुरू करें अभी लिखने कागज पर और इसे ओर भी ज़़ादा परभावशाली बनाने के लिए आप पत्ते का इस्तिमाल कर सकते हैं जैसे पीपल का पत्ता, बर्गद का पत्ता या फिर अगर आप अपने जीवन में प्रेम की प्राप्ति कर जाता है वो भी आने वाले वीडियो में निश्ची थी हम आपको बताएंगे इसलिए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करके रखें और बेल बटन अवश्य दबा कर रखें जिससे जब भी वीडियो आती है तो ये वीडियो बिल्कुल भी मिस ना हुआ करें ओम नमस्षिवा आए हरहर महादेव